हलो उगनू स्टूडेंट्स नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पीयस स्टेडी सेंटर में आज की इस वीडियो में मैं आपके लेकर आया हूँ M.E.C. 103 Quantitative Methods का Solve Assignment जैसा कि आप जान रहे हैं कि अभी हम अपने चैनल पे M.E. Economics First Year के स्टूडेंट्स के लिए Solve Assignment की एक पूरी सीरीज ला रहे हैं जिसमें ये आपका Third Assignment है इससे पहले की वीडियो में हमने दो Assignment डिसकस कर लिये हैं M.E.C. 101 को और M.E.C. 02 को तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उसे आप चेक कर ले वहाँ आपको M.E.C. की पूरी प्लेलिस्ट Hindi Medium और English Medium दोनों में ही मिल जाएगी तो हमेशा की तरह सबसे पहले हम बात करते हैं इस Assignment की सेशन की और Submission Date की उसके बाद इसके सॉलिशन को हम ध्यानपुर्वक बहुत ही Slow Scroll करते हुए देखेंगे तो देखेंगे अगर आपने M.E.Economics में Ignu से Admission लिया है और ये Admission आपका अगर जुलाई 2022 से लेकर जनवरी 2023 के सेशन में है तो ये Assignment आपके लिए ही है बिल्कुल आप सही वीडियो देख रहे है अब बात करते हैं सेशन के अकॉर्डिंग इसे आपको Submit कब तक करना है तो जुलाई 2022 वाले स्टूडेंट इसे 30 मार्ज 2023 तक सब्मिट कर पाएंगे और जनवरी 2023 वाले स्टूडेंट इसे 30 अक्टूबर 2023 तक अपने स्टूडी सेंटर पे ऑनलाईन या उफलाइन मोट से सब्मिट कर पाएंगे अब आप सेशन और सब्मिशन डेट को समझ चुके होगे एकची ध्यान और रहे है फ्रेंज की Assignment सब्मिशन की जो डेट है इसे कम से कम 2-3 बार Extend किया जाता है और ये अभी से नहीं हो रहा ऐसा करीब 10-15 साल हो गए Continues इग्नू में यही पैटर्न चलते आ रहा है तो डेट एक्स्टेंट हुआ है नहीं हुआ नोटिफिकेशन कब आई इसकी अगर जानकारी आपको टाइम पे चाहिए और इग्नू रिलेटेट कोई भी अपडेट अगर आपको टाइम ली चाहिए तो जरूरी है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखे ताकि आपको हर अपडेट टाइम ली मिल पाए ठीक है अब आप इतना समझ चुके होंगे और ये था कोश्चन पेपर जो कि इग्नू के ओफिशल वेबसाइट से लिया गया था और टोटल आपको यहाँ 7 कोश्चन दिये गए हैं सभी का सॉलीशन इस वीडियो में हम प्रेजेंट करेंगे तो चलिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करते हुए अब इस वीडियो के सॉलीशन को शुरुआत करते हैं तो देखें यहाँ जो हम असाइमेंट्स आपके लिए लेकर आए हैं यह हैंडिटन फॉर्म में लेकर आए हैं यह हैंडिटन इसकेन पीडियाफ है ठीक है तो हैंडिटन इसकेन पीडियाफ आप देख रहे हैं लेकिन आपको बता देए हमारे पास जो असाइमेंट्स आवलेबल होते हैं वो कम्पुटर टाइप पीडियाफ के रूप में भी अवलेबल होते हैं ताकि उस पीडियाफ को आप अपने वाटसाप पे परचेस करके मंगा ले और उसे इजली कॉपी करके आप लिख सकते हैं हैंडिटन पीडियाफ ओनिस्टुइंट्स के लिए यूसफुल होगा जिनको अपने असाइमेंट आउनलाइन मोड से सब्मिट करने होगे दिये के नमबर पे वाटसाप पे मेसेज करेंगे चाहे आपको पीडियाफ परचेस कर रहा हो या हैंडिटन हार्ट कॉपी परचेस करना हो यह जो वीडियो हम आपके लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं यह हमारे एक स्टूडेंट ने ओर्डर किया था और उनके पास यह सक्सेस्फ़ली पहुँच चुका है यह आपके डेमो के लिए हम इसे रिकॉर्ड कर रहे हैं ताकि आपको आइडिया लग जाए कि हमारे द्वारे जो असाइमेंट आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं उनकी क्या क्वालिटी होती है तो देखें यहाँ पर बिल्कुल neat and clean अच्छी handwriting के साथ और pages की बात करें तो इस assignments में total 37 pages का use किया गया है यानि answers की length भी आपको short नहीं मिलेगी handwriting आपको अच्छे मिलेगी और बिल्कुल neat and clean अच्छे से इसका prepare किया गया है इवन जहां requirement है diagram और graph का भी use speed post से तो उसकी जादर जानकारी के लिए आप हमें WhatsApp पे message कर लेंगे देखें students जब आप अन्य platform से assignments order करते हैं तो वहाँ आपके सामने सबसे बड़ी problem यह आती है एक तो trust issue होता है कि आप किसी भी नए channel या website को आप तो जानते नहीं है जहां से आप order कर रहे हैं तो ऐसे में हमारा channel आपके लिए बहुत trusted होगा क्योंकि आप हमारे channel को analyze करें हमें 4 year plus हो चुके हैं आपके लिए लगतार हम एगनूर लेटर services प्रोवाइड कर रहे हैं ठीक है और साथ ही आप देख सकते हैं आप जैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे भी जरूर लाइक कर दीजेगा और इगनू का कोई भी student हो आपके रिलेटिव में हो family member में हो तो उन तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि कोई भी students अगर assignment purchase करता है तो उसके साथ कोई fraud ना हो बिल्कुल सही assignments पहुँचना चाहिए और ऐसे में हमारा चैनल उनके लिए trusted way होगा तो ये आपको आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी thanks for watching करता हुँचना करता हुँचना करता हुचना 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 करता हुचना